हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं Mj. फ्रेंड्स, जनरली सर्दियों की सीज़न फ्लावरिंग सीज़न मानी जाती है। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत अलग अलग वैरायटीज़ के आपको फ्लावर्स देखने को मिलेंगे और मैक्सिमम फ्रेंड्स फ्लावरिंग्स वैरायटी के प्लांट आपको नर्सरीज़ में देखने को मिलेंगे और आपका मन हो जाएगा कि ये प्लांट हम लाके हमारे गार्डन की ब्यूटी को और बढ़ा सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, एक चीज़ का प्रॉब्लम आपके गार्डन में अक्सर देखने को मिल जाती है, वो है Yellow Leaves. खास करके ये विंटर सीज़न में जब आपके यहाँ ठंड बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। आपके हाइबिस्कस हुए या तो आपके रोजेज़ हुए या तो कोई ऐसे पौधे जिसके ऊपर Yellow Leaves होते हैं, तो आप सबसे पहले टेंशन में आ जाओगे कि हमारे प्लांट के ऊपर Yellow Leaves क्यों होते हैं और उसका सॉल्यूशन क्या है। तो आज हम ये सॉल्यूशन के ऊपर ही बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हमें रीजंस जानना होगा कि हमारे प्लांट के ऊपर Yellow Leaves कौन-कौन से रीजन से होते हैं और हमें क्या स्टेप्स लेने चाहिए। तो सबसे ज़्यादा फ्रेंड्स Yellow Leaves की प्रॉब्लम्स आपके प्लांट में जो आएगी वो पहले कैटेगरी में आएंगे, वो है डोरमेंट होने वाले प्लांट। दूसरे कैटेगरी में आएंगे जो विंटर सीज़न में आपको फ्लावरिंग्स देते हैं, जैसे कि हमारे जो रोजेज़ हैं, और बाद में हमारे जो विंटर सीज़न वैरायटी के हाइबिस्कस है उसके ऊपर आपको जनरली Yellow Leaves की प्रॉब्लम्स आएगी। अब जो प्लांट डोरमेंट होते हैं उसके ऊपर Yellow Leaves हो रहे हैं तो उसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, वो एक नॉर्मल प्रोसेस होता है, तो उसमें आपको बिल्कुल भी इंटरफियर नहीं करना है। मेरी लास्ट वीडियो Dormancy से, Dormancy के प्लांट से रिलेटेड है, तो वो वीडियो आप ध्यान से देख लीजिए, आपको आइडिया आ जाएगा कि वो प्लांट के साथ हमें क्या करना है। अब हम बात करेंगे वो प्लांट के ऊपर जो विंटर सीजन में आपको फ्लावरिंग्स दे सकते हैं, उनमें से जनरली जो Yellow Leaves प्रोड्यूस करेंगे वो है आपके रोजेज और हमारे हाइबिस्कस के पौधे। अब रीजंस क्या होंगे ये प्लांट के पीछे कि ये Yellow Leaves प्रोड्यूस करेंगे? सबसे पहला रीज़न है वो है ओवर वाटरिंग। ये चीज़ विंटर सीज़न में बहुत सारे लोग फेस करते हैं, वो है ओवर वाटरिंग का प्रॉब्लम। ओवर वाटरिंग की वजह से फ्रेंड्स आपके जो प्लांट के रूट सिस्टम है वो रॉट हो सकते हैं, उसको ओवर मॉइस्ट सॉइल मिल सकती है। रूट्स जो आपके प्लांट्स को होते हैं वो मॉइस्चर को ज़्यादा पकड़ के रख लेते हैं, जिसकी वजह से आपके प्लांट स्ट्रेस में जा सकते हैं और Yellow Leaves प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो जब भी पानी देते हो तो ध्यानपूर्वक पानी दीजिए। जब को, जब आपको लगे कि आपके प्लांट की सॉइल थोड़ी सी सूख गई है, अपर सरफेस की सॉइल थोड़ी सी सूख गई है, उसके बाद ही आपको पानी देना है, उससे पहले पानी मत दीजिए। जितनी ज़्यादा ठंड होगी उतना ही कम पानी दीजिए, जितनी कम ठंड होगी उतना ज़्यादा पानी दीजिए। तो ये जो चीज़ है वाटरिंग का, ये डिपेंड होगा city to city wise, climate to climate conditions के हिसाब से ये सारी चीज़ें डिपेंड होती हैं। तो ये चीज़ को ध्यान में रख के ही आपको पानी देना है।
अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि क्लाइमेटिक कंडीशन, आपके यहाँ कितनी ज़्यादा ठंड पड़ रही है। अब जैसे कि फ्रेंड्स मेरे यहाँ जो क्लाइमेटिक कंडीशन जो रहती है, लास्ट में लास्ट जो टेम्परेचर जाता है वो 10-11 डिग्री के आसपास जाता है, वो भी 15 दिसंबर से शुरू होगा और 15 जनवरी तक मेरे यहाँ ये टेम्परेचर रहता है। जब आपके यहाँ कुछ ऐसा टेम्परेचर बनता है, जब रात का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा लो जाता है, 5 डिग्री, 4 डिग्री या तो 6 डिग्री के आसपास आप अगर आपके यहाँ टेम्परेचर जाता है और दिन का टेम्परेचर आपके यहाँ 20 से 25 डिग्री के आसपास रहता है या तो 15 से 20 डिग्री के आसपास रहता है, तो फुल पॉसिबिलिटीज़ होगी आपके प्लांट Yellow Leaves प्रोड्यूस करेंगे। अब जहाँ तक हमारे जो हाइबिस्कस के प्लांट की बात करता हूँ फ्रेंड्स, ये जो प्लांट ऐसे हैं जो Yellow Leaves 100% प्रोड्यूस करेंगे, भले ही आपका वो विंटर सीजन की वैरायटी का प्लांट भी क्यों ना हो, ये प्लांट आपको Yellow Leaves प्रोड्यूस करेगा अगर आपके यहाँ टेम्परेचर 5 डिग्री या तो 6 डिग्री के आसपास रात का टेम्परेचर जाता है, दिन का टेम्परेचर अगर 15 से 20 डिग्री के आसपास रहता है, तो ये टेम्परेचर में आपकी जो हाइबिस्कस है वो 101% Yellow Leaves प्रोड्यूस करेंगे। तो ये चीज़ में भी आपको बिल्कुल भी इंटरफियर नहीं करना है, आपको अपने प्लांट को जैसा है वैसे ही रहने देना है, वो सेमी डोरमेंट कंडीशन में जा रहा है। तो फिर से मैं यही बोलूँगा, मेरी लास्ट वीडियो आप ज़रूर देख लीजिए, उसमें ये सेमी डोरमेंट कंडीशन वाली भी मैंने बात की है, तो आपको क्या स्टेप्स लेने हैं। तो ये कंडीशन आपके हाइबिस्कस में हो सकती है। अब तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है फर्टिलाइजेशन। जनरली हम बहुत ही ज़्यादा लालच करते हैं, लालच इस बात का करते हैं कि अगर हम ज़्यादा फर्टिलाइज़र डाल देंगे तो हमारे जो प्लांट है वो बहुत ही ज़्यादा फ्लावर्स देना स्टार्ट करेंगे। लेकिन ये जो एक मेंटालिटी है, बहुत सारे लोगों की ये मेंटालिटी है, तो ये मेंटालिटी 100% गलत है। ऐसा मत कीजिए। प्लांट को मिनिमम फर्टिलाइज़र चाहिए, मैक्सिमम चाहिए इसको सनलाइट, मैक्सिमम चाहिए इसको एक वेल ड्रेनिंग पॉटिंग सॉइल। अब जैसे कि पानी की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, अगर आप अपने प्लांट के अंदर एक बहुत ही अच्छी वेल ड्रेनिंग पॉटिंग सॉइल डालते हो जो पोरस हो, एयर सर्कुलेशन उसके अंदर बहुत ही अच्छा हो, और जैसे ही आप पानी डालोगे ड्रेनेज होल से पानी निकल रहा है, साथ में अगर आपके प्लांट को बहुत ही अच्छी सनलाइट मिल रही है, अगर आपका जो फ्लावरिंग वाला प्लांट है और उसको बहुत ही अच्छी सनलाइट मिल रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपका प्लांट कभी भी Yellow Leaves प्रोड्यूस नहीं करेगा। लेकिन इनमें से कोई भी चीज़ गड़बड़ हुई, यानी कि आपके जो प्लांट है, फ्लावरिंग वाले प्लांट है, उनको सनलाइट ठीक से नहीं मिली, क्योंकि सबसे पहली प्रेफरेंस होती है फ्लावरिंग वाले प्लांट की वो है सनलाइट। अगर सर्दियों की सीज़न में आपके यहाँ ठीक से सनलाइट नहीं आई, उसके सामने अगर आपने प्लांट की मिट्टी में हद से ज़्यादा पानी देना शुरू कर लिया, ऑलवेज इसकी मिट्टी मॉइस्ट रहती है 24 घंटे, पूरे के पूरे वीक अगर इसकी मिट्टी मॉइस्ट रहेगी तो बाद में आपके जो प्लांट के लीव्स येलो हो सकते हैं, क्योंकि इनएडिक्वेट सनलाइट ये सबसे पहला Reason है, क्योंकि प्लांट को सनलाइट चाहिए अपने पत्ते ग्रीन करने के लिए, वो नहीं मिलेगा। उसके सामने आप उसको पानी ज़्यादा दे रहे हो, क्योंकि जितना पानी ज़्यादा देते हो उसके सामने लीव्स के थ्रू पानी इवॉपरेट भी होना चाहिए, और वो प्रोसेस तभी होगा अगर आप अपने प्लांट को सनलाइट दे रहे हो। तो ये पूरा एक कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करिए कि बिना सनलाइट के अगर आप अपने प्लांट को ग्रो करना चाहते हो तो साथ में उसके अंदर वाटरिंग भी उतनी ही कम करिए। कम मतलब ऐसा भी नहीं है कि प्लांट लो वाटरिंग से मर जाए। तो ये हमारा चौथा पॉइंट होगा, लो वाटरिंग। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि ओवर वाटरिंग के डर से बहुत ही कम पानी देते हैं, तो ये भी चीज़ प्लांट को पसंद नहीं होती। जितना कम पानी दोगे तो प्लांट बहुत ही जल्दी अपने पत्ते येलो करना स्टार्ट कर देगा फटाफट, क्योंकि प्लांट को लगेगा उसको जाना है डोरमेंट में। तो जैसे ही आप पानी कम करोगे तो रूट्स के अंदर का मॉइस्चर ख़त्म होता जाएगा, मॉइस्चर ख़त्म होगा तो बाद में आपके प्लांट के लीव्स येलो हो सकते हैं। सबसे फाइनल जो चीज़ जिसकी वजह से आपके प्लांट के पत्ते येलो हो सकते हैं वो है पेस्ट, यानी कि फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, या तो आपके प्लांट के ऊपर कोई दूसरी बीमारी लग सकती है जिसकी वजह से आपके प्लांट के ऊपर Yellow Leaves हो सकते हैं। फंगल इन्फेक्शंस उसमें सबसे बड़ा Reason होगा। तो FUNGICIDE का स्प्रे करिए। जनरली विंटर सीजन में सुबह के वक्त आपके प्लांट के ऊपर ओस गिरती है, जिसकी वजह से वो प्लांट के ऊपर के लीव्स को कवर कर देता है और प्लांट के ऊपर फंगल इन्फेक्शंस क्रिएट करता है। तो अगर आपके यहाँ ओस का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, सुबह फॉगी क्लाइमेट रहता है, तो ऐसे में वीक में एक बार विदाउट एनी फेल कोई भी अच्छा वाला FUNGICIDE स्प्रे करिए। मैं आपको रेडोमिल गोल्ड सजेस्ट करूंगा, या तो आपके पास Saaf fungicide हो, बेविस्टिन हो, या तो कोई दूसरा अच्छा केमिकल FUNGICIDE हो, तो उसका स्प्रे करिए। हफ्ते में एक बार स्प्रे करना ज़रूरी है, इससे आपके प्लांट के ऊपर फंगल इन्फेक्शन नहीं बनेगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। अगर कोई पेस्ट लगा हो, कोई कीड़ा लगा हो, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो एमिडाक्लोप्रिड जैसा इंसेक्टिसाइड वीक में एक बार ज़रूर स्प्रे करिए। लेकिन यहाँ पे भी एक ट्विस्ट है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, और ट्विस्ट ये है कि जो भी आपके विंटर सीजन के स्पेशल जो सीजनल फ्लावर्स होते हैं, वो सीजनल फ्लावर्स को कभी भी chemical insecticide, chemical fungicide spray मत करिए। अगर आपने केमिकल इंसेक्टिसाइड और केमिकल FUNGICIDE सीजनल फ्लावर्स के ऊपर स्प्रे करना शुरू कर लिया तो बाद में आपके जो सीजनल फ्लावर्स है वो सब मुरझा जाएंगे और प्लांट के ऊपर आपको ज़्यादा रिजल्ट अच्छा नहीं दिखेगा। तो हो सके ये प्लांट को, जो भी ऐसे सीजनल प्लांट है आपके पास, उसको जितनी ज़्यादा हो सके उतनी ज़्यादा धूप दीजिए, क्योंकि जो भी काम करेगा वो सनलाइट ही करेगा। सीजनल प्लांट के लिए मैं बात कर रहा हूँ, रोजेज़ और हाइबिस्कस पे तो आपको करना ही होगा, उसका कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन सीजनल जो पौधे होते हैं आपके, पेटूनियाज या तो पेंजी वगैरह आपने ग्रो किए हैं, तो इनको ज़्यादा सनलाइट दीजिए। सनलाइट से ही फंगल इन्फेक्शंस दूर हो जाएगा, पेस्ट ज़्यादा नहीं लगेंगे और आपके प्लांट बहुत ही अच्छी ग्रोथ कर पाएंगे।
तो ये कुछ ऐसे रीजंस है जिसकी वजह से आपके जो प्लांट के पत्ते पीले पड़ेंगे विंटर सीज़न में, और ये स्टेप्स अगर आपने नहीं लिया तो बाद में आपके जो विंटर सीज़न के पौधे हैं वो बहुत ही ख़राब कंडीशन में हो सकते हैं। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कन्फ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज करिए। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी Gardening.